जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 23 मार्च 2022 बुधवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान गणेश जी की कृपा से आज 12 में से सात राशियों को कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग हैं। इन सात राशि वालों में आज है वृषभ, मिथुन, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज चैत्र मास कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, बुधवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत अनुराधा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छह बज के बाईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बज के तैंतीस मिनट पर होगा। आज राहु काल दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट से आरंभ होकर के दोपहर एक बज के उनसाठ मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन आपको सभी से विनम्रता से बात करना चाहिए। राजनीति में संपर्क क्षेत्र विस्तृत होगा। कुछ नए अवसरों के मिलने के संकेत हैं। निजी संबंधों में संवेदनशीलता देखने को आपको मिलेगी, इसलिए आप आज सोच समझ करके बोलें। सरकारी कार्यों में पैसा लगाने के योग बन रहे हैं। पैसों के लेन देन में आपको सफलता के योग बनेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य रहेगा। नौकरी पेशा वर्ग को मेहनत से उत्तम परिणाम मिलेंगे। वहीं विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन सामान्य है। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का श्रद्धापूर्वक पूजन करें। मोदक का नैवेद्य अर्पित करके ओम गण राजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
वृषभ राशि वाले लोगों के लिए आज हर किसी की बात को जानने की कोशिश आप ज़्यादा करेंगे। नई चुनौतियों का सामना हिम्मत से आज आपको करना चाहिए। आपकी राह राह जो है आसान हो जाएगी। संतान द्वारा सराहनीय कार्य आज हो सकता है। भूमि, भवन, प्रॉपर्टी संबंधी कार्य पूरे होंगे। महिलाएं अगर कोई घरेलू कारोबार शुरू करना चाहती हैं तो आज का दिन बेहतर रहेगा। व्यापारियों को मुनाफा मिलेगा। वहीं नौकरी पेशा वर्ग को आज मेहनत से अच्छे परिणाम मिलेंगे और विद्यार्थी वर्ग को भी उत्तम परिणाम आज मिलेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को 21 दुर्वांकुर अर्पित करें। पंचमेवा का भोग लगा करके ओम वक्रतुंडाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको चारों तरफ से खूब प्रशंसा मिलने वाली है। कई दिनों से जरूरी काम पेंडिंग है तो उन्हें आज खत्म कर लेना चाहिए। आप अच्छी फाइनेंशियल प्लानिंग आज कर सकते हैं। आज यात्रा का आनंद भी आप ले सकते हैं। युवाओं को नए रोजगार मिलने की संभावना ज़्यादा रहेगी, प्रयत्न आपको करना चाहिए। घरेलू खर्च में गिरावट हो सकती है, जिससे बजट को कुछ नियंत्रित आप कर पाएंगे। व्यापारियों के लिए दिन खास रहेगा, वहीं नौकरी पेशा वर्ग के लिए दिन सामान्य रहेगा। विद्यार्थियों को उत्तम परिणाम मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके दुर्वांकुर चढ़ावें। ओम उमापुत्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज दिन की शुरुआत सामान्य रहेगी। आप पैसों के जोड़ तोड़ में लगे रहेंगे। किसी परिजन के साथ व्यापार करने का सोच रहे हैं तो समय अच्छा है। आज वाद विवादों से बचकर रहना उचित होगा। कार्य करने की स्थिति में सुधार आने की संभावना ज्यादा रहेगी। टकराव की स्थिति आपके लिए हितकर आज नहीं है। परिवार के लोगों का उत्साह बढ़ाने का प्रयत्न आप अवश्य करें। व्यापारी वर्ग के लिए दिन काफी अच्छा है। वहीं नौकरी पेशा वर्ग को थोड़ा परिश्रम करना होगा। विद्यार्थियों को भी परिश्रम से अच्छे परिणाम मिलेंगे।
आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। मोदक का नैवेद्य अर्पित करके ओम गजाननाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आत्मविश्वास और मेहनत से हर लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। बिजनेस को विस्तार देने के लिए आप बैंक से ऋण आदि लेना चाहते हैं तो आज का दिन बेहतर है और कहीं उधार दिया हुआ पैसा आपको वापस मिलने का योग है। आज आप किसी ऐसे कार्य को अंजाम दे सकते हैं जिससे आपके परिवार का नाम रोशन हो सकता है। नई नौकरी से आपको बहुत ही सफलता मिलेगी। ससुराल पक्ष के लोगों से आज आपको सहायता मिल सकती है। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान गणेश जी और रिद्धि सिद्धि का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। पंचमेवा का नैवेद्य अर्पित करके दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम एकदंताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज के दिन आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। मेहनत के दम पर मुश्किल कार्यों को आसानी से आप पूरा कर पाएंगे। परियोजनाओं को समय पर लागू कर पाएंगे। ईश्वर का ध्यान करने से मानसिक शांति आपको मिलेगी। व्यापार व्यवसाय में लाभ के अवसर आपको मिलेंगे। नौकरी पेशा वर्ग को सम्मान की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन सामान्य रहेगा और किसी स्थान से पैसे मिलने का इंतजार आज आपको हो सकता है। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान गणेश जी की यथाशक्ति पूजा आराधना करें और भगवान गणेश जी को गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके दुर्वांकुर चढ़ावें। ओम गणाध्यक्षाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज नए लक्ष्य निर्धारित करें, अपनी कोशिशें आप आरंभ कर दें और बिजनेस के कुछ मामले आप समझदारी से निपटा पाएंगे। धन में बढ़ोतरी के योग हैं। आप कामकाज में अपना पूर्ण सहयोग दे पाएंगे। आज मौसम की मार झेलने को मिल सकती है। आज किसी काम को करते समय आपको अपने मन को शांत रखना चाहिए। गृहस्थ जीवन में कुछ नएपन का एहसास आज आपको अवश्य होगा। आज व्यापारी वर्ग को मुनाफा मिलेगा। नौकरी पेशा वर्ग के लिए दिन सामान्य रहेगा।
वहीं विद्यार्थी वर्ग को मेहनत से अच्छे परिणाम मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 9 है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की मूर्ति को कच्चे दूध में केसर मिला करके स्नान करावें और ऋतु फल का भोग अर्पित करके दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम वक्रतुंडाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपके परिवार में आपसी सौहार्द बढ़ेगा। प्रोफेशनल लाइफ में हर मामले को लेकर स्पष्ट रुख अवश्य रखें। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज सब कुछ ठीक ठाक से चलेगा। मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। क्रोध को अपने ऊपर आज हावी बिल्कुल नहीं होने दें, फिर दिन आपका अच्छे से व्यतीत होगा। आपकी इनकम भी बेहतर होगी। कुछ लोगों को विदेश या दूर जाने की खुशखबरी आज मिल सकती है। यात्रा से लाभ के योग बनेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य रहेगा। वहीं नौकरी पेशा वर्ग को मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी और विद्यार्थियों को थोड़े परिश्रम से उत्तम परिणाम मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 10 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। पंचमेवा का भोग लगा करके दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम गौरी सुताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आप खुद को चुस्त दुरुस्त महसूस कर पाएंगे। सब आपकी समझ और शिष्टता से काफी प्रभावित होंगे और बैंकिंग क्षेत्र से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आपके द्वारा दी गई सलाह दूसरों के काम आएगी। आपकी मनोरंजन के साधनों की तरफ ज्यादा रुचि रहेगी। पैसों के मामले में दिलचस्प ऑफर आज आपको मिल सकते हैं। दूसरों के सामने अपनी बात खुल करके रखेंगे तो बेहतर होगा। व्यापारी वर्ग को आज मुनाफा मिलेगा। वहीं नौकरी पेशा वर्ग को उत्तम परिणाम मिलेंगे। आज विद्यार्थी वर्ग को परिश्रम से ज्यादा लाभ मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ 75% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। मोदक का नैवेद्य अर्पित करके ओम एकदंताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर।
मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन इस राशि की महिला वर्ग के लिए शुभ रहेगा। सबकी दुआओं का असर कोई सुखद परिणाम लेकर के आएगा। आप अपने काम को ऊर्जा आज आज आप अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। अटके हुए काम में गति आने से आज आपको लाभ की प्राप्ति होगी। मांगलिक कार्य में सहभागिता होने का सौभाग्य आपको मिलेगा, जिसके कारण अपने रिश्तेदारों और मित्रों से मिलने का अवसर भी मिल सकता है। खानदानी प्रॉपर्टी से आपको लाभ के योग हैं। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा, वहीं व्यापारियों को उत्तम परिणाम मिलेंगे। नौकरी पेशा वर्ग के लिए मान प्रतिष्ठा का दिन है। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके ओम गण राजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे। परिवार के किसी युवा की सफलता पर गर्व करेंगे। कारोबारियों के लिए आज का दिन काफी फायदेमंद है। मानसिक सुस्ती आज आपकी खत्म हो जाएगी। आपको हर तरफ से शुभ समाचारों की प्राप्ति के योग हैं। आर्थिक स्थिति में सुधार होने से खर्च करने के मूड में रहेंगे। नए काम में कुछ बाधाएं आपको अवश्य हो सकती है और आवेश में आने की बजाय आपको आज संयम से काम लेना चाहिए। विद्यार्थी वर्ग को अच्छे परिणाम मिलेंगे। नौकरी पेशा वर्ग को मेहनत से भी उत्तम परिणाम मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। मोदक का नैवेद्य अर्पित करके दुर्वांकुर चढ़ावे। ओम वक्रतुंडाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन आपको सभी से विनम्रता से व्यवहार करना चाहिए। राजनीति में संपर्क क्षेत्र का विस्तार होगा। कुछ नए अवसरों के मिलने के संकेत हैं। सरकारी कार्यों में पैसा लगने के योग बन रहे हैं। व्यवसाय तथा धन के लिए आज का दिन काफी मिलाजुला परिणाम देगा। पैसों की लेन देन में सफलता मिलेगी। अच्छे काम की बदौलत नौकरी आदि में तरक्की होने व उच्च पद प्राप्ति के योग बनेंगे। विद्यार्थियों को परिश्रम से अच्छे परिणाम मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी और रिद्धि सिद्धि का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके ग्यारह दुर्वांकुर चढ़ावें। ओम गण राजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।